नमस्कार आप सभी का आज जैमातादी आज हम बात करने वाले हैं गुरू चंडाल योग के बारे में आज की जो मेरी क्लास है वो गुरू चंडाल योग की है आज मैं आपको बताऊंगा कि ये जो योग है ये सिर्फ और सिर्फ एक तरह का ब्रह्म है कि ये नेजिटिव योग है ये खराब योग है इससे बड़ा पॉजिटिव योग कोई नहीं हो सकता इवन गच के सिर्फ से ज़ादा मैं इसको इंपोर्टन्स देता हूँ आपको बताता हूँ क्यों आज की हमारी जो क्लास है वो गुरू चंडाल योग की उपर है गुरू चंडाल गुरू मींज जुपिटर रागया प्लस राहू जब जुपिटर प्लस राहू कंजंक्ट होते हैं या फिर गुरू के ट्राइन में राहू हो या राहू के ट्राइन में गुरू हो यह यूति का नाम पढ़ता है गुरू चंडाल योग जब आप इस नाम पर गौर करेंगे तो एक बात और सामने आती है कि गुरू चंडाल मीन का मतलब क्या है अगर हम इसको लिखें गुरू चंडाल योग अब आप देखेंगे एक ही तरफ पॉजिटिव चीज आ रही है एक चरफ नेगिटिव चीज आ रही है इस कॉम्बिनेशन में यह वो योग है जो गुरू को चंडाल में बदल दे और चंडाल को गुरू में बदल दे इसके तू साइड्स है नमबर वन साइड यह कि एक अच्छे विक्ति को या फिर एक ऐसे नेगिटिव विक्ति को यह योटी एक गुरू में कंवेट कर देती है यह फिर गुरू को गलत रहा पर ले जाती है चंडाली तो बना देती है अब मैं आपको इसका बहुत अच्छा उधारन देता हूँ हर एक यूती की दो साइड्स होती है हर एक यूती की दो साइड्स होती है इवन वो गजकिसरी हो इवन वो गुरु चंडाली हो जब मैं Jupiter को लेता हूं प्लेस राहू को एक साथ लेता हूं so Jupiter कौन है Jupiter है ग्यान का कारक किसका ग्यान है ग्यान का कारक यह ऐसा योग है Jupiter वो एक planet है जो blessings का भी कारक है और राहू को हम मानते हैं observer the one who observes well blessing plus observation that means ऐसा व्यक्ति बहुत अच्छा अब्जवर होता है ऐसा व्यक्ति बहुत ही अच्छा भी कह सकते हैं जिसको हम सर्वे कहते हैं ऐसा व्यक्ति वो काम बहुत अच्छा कर सकता है ऐसा व्यक्ति व्यपार बहुत अच्छा कर सकता है ऐसा है व्यक्ति पॉलिटिशन बहुत अच्छा बन सकता है क्योंकि आपको मैं एक बात बता दूँ गुरू प्लस रहू वाले को जो कि जब पॉजिटिव होगा अगर ये अगर ये यूति किसी के चार्ट में उपस्तित है और पॉजिटिवली व्यक्त कर रही है तो एक बात समझ जाईएगा वो व्यक्ति जो है वो व्यक्ति ऐसा व्यक्ति है जो कि आप उसका कुछ भी नहीं बिगाड सकते है आप उसका कुछ भी नहीं बिगाड सकते इवन अगर आप उसको परशान करेंगे तो आपके काम खराब हो जाएंगे That is the power of this conjunction जो किसी conjunction में नहीं है ये यूति आपको वो बल प्रदान करती है एक चीज़ और बता दे तो ये यूति पॉजिटिव कैसे होती है हम कहते हैं जो तेरा है वो मेरा है जो मेरा है वो तेरा है जो जब जूपिटर प्लस राहू एक साथ आ जाते हैं तो राहू अपनी कॉलिटीज जूपिटर को दे देता है जूपिटर अपनी कॉलिटीज राहू पर दे देता है इस वज़े से होता क्या है इस वज़े से ये होता है अगर इस चार्ट में positively एक्ट करेगी तो that means राहू एक्टेव होगा यह राहू सबसे बड़ा शत्रू बनता है शत्रू कुछ में नहीं कर सकते है और गुरू राहू की यूति किसके अंदर है वो ही बता देता हूँ जो गुरू राहू का मैंने परफेक्टली किसी को काम करते हैं किसी के चार्ट में वो है रतन टाटा उनके चार्ट में ट्राइन में जूपिटर राहू है और बहुत ही पॉजिटिव वक कर रहा है वो इस वज़े से जो उनका गाड़ियों का काम है वो बहुत अच्छे चलेगा राहू टेक्नोलिजी का कारक भी है सो अभी अंतराल में उनके राहू की दश्या भी आई है सो उस वज़े से उसमें उनके काम है बहुत बढ़ोतरी आपको देखने को मिलेगी इवन इन स्टॉक्स ऑल्सो इन्वेस्मेंट अब भी आप सभा सकते हैं और एक बात में आपको बताता हूँ जब जुपिटर राहू पॉजिटेवली आक्ट कर रहे हूँगे न आपके चार्ट में जब भी जुपिटर राहू पॉजिटेवली आपके चार्ट में आक्ट कर रहे हूँगे अपने एक चीज़ और देखी होगे जो भी इंस्टागराम चलाते है Instagram उन पे जो Reels आती है या Images आती है या Videos आती है क्योंकि राहू किसका कारक है राहू इन सबका कारक है जो Digital Platform पे जो भी आप Social Apps चल रहे हूँ मैंने एक चीज़े भी देखी है कोई भी Problem का Solution कोई भी आपके मन में Problem चल रही है और आप Instagram चला रहे हूँ या कोई भी Platform चला रहे हूँ Suddenly वो जो पड़िशानी का solution है वो Digital Form में आपको मिल जाएगा अगर Positively चार्ट आपके कुणली में उपस्तित है और Positively काम कर रहा है तो आपको Reels के थूँ या Images के थूँ आपको कही ना कही Online Information खुद आपके बास चल कर रहेगी जस्त आपको Observe करना है मिकोस रहू इस दक कार को Observe मैंने कई बार मेरी मैंने चार्ट में देखा है कि Problem का Solution को भी मन में Problem हो इंस्तग्राम में Social Network चलाता है अपना उसमें Solution मिल जाता है यह वो यूति जो Positively काम कर रही हो अब Positive बता दिया तो Negative भी बता देते जब यह यूति Negatively काम कर रही हो दियां से देखेगा जब यह यूति Negatively काम कर रही हो तो ऐसा व्यक्ति क्योंकि Jupiter क्या है Jupiter हमारे गुरू है तो Jupiter रहो क्या करेंगे सबसे पहले अगर वो negatively काम करने है number one ऐसा व्यक्ति जिससे भी शिक्षा लेगा जिससे भी वो teaching करेगा यह teaching लेगा वो switch कर देगा उसको वो बनेगा यह बिकार पढ़ाया ग्यान ले लेगा ग्यान लेने के बाद वो बनेगा नहीं है रटा दूसरी बात ऐसा जो व्यक्ति होगा वो क्या होगा ऐसा है व्यक्ति खुद को तवज्जू देने वाला होगा सामने वाले को नहीं तो आप एरोगेंज भी कह सकते हैं और तीसरी और आखरी चीज ऐसा है व्यक्ति जल्द बाजी में डिसीजन लेगा और जो भी डिसीजन लेगा सारे फेल जाएंगे यह है नेगेटिव प्रभाव अब इसकी रेमिडीज मैं आपको बता देता हूँ इसकी रेमिडीज क्या है क्योंकि इस यूतिशा में ये समझ आता है कि हमें इसमें जो बल देना है वो राहू को देना है क्योंकि जुक्तरनों ने शक्ति इनको दी है तो राहू ने इनको दी है जब आप राहू को बल प्रधान करेंगे ये यूति का पॉजिटिफ फल आपको मिलने लग जाएगा और रागु को बल कैसे प्रधान करें डिजिटल प्लेटफॉर्म्स पे आप कोई भी फील्ड में हूँ कोई भी फील्ड में हूँ जिस फील्ड में आपको एक्सपर्टीज हो या आप काम कर रहे हो उस फील्ड के जो भी सल्यूशन्स है वो ऑनलाइन पोस्ट कर दिए यह रागु गुरु की सबसे बेस्ट है क्योंकि गुरु है सल्यूशन का कारक वो सल्यूशन जो आपको प्रॉब्लम से मुक्त कर दे और रागु है डिजिटल प्लेटफॉर्म का कारक अगर आप इनको ओनलाइन आप कोई भी आपकी नॉलेज में कोई भी आपकी नॉलेज हो स्टोक मार्केट की टिप्स हो गई हेल्थ के लेकर कोई टिप्स हो गई डायेट को लेकर कोई टिप्स हो गई आपने कोई एक्जामेनेशन दिया है उसके तहित आप कुछ भी post कर सकते हैं कि इस examination के लिए ये supporting material है तो कुछ भी आप online ऐसा योगदान दे सकते हैं गुरु रहु की YouTube perfectly आपके कुण्ली में अगर उपस्तित है रहु प्लस जूपिटर आपके कुण्ली भी conjunction है नेगेटिवली काम कर रहा है तो यह आप काम कर सकते हैं आपको बहुत फायदा मिलेगा इसको हम कहते हैं कर्मा alignment किसी भी चीज को करम से जोड़ देना क्योंकि कल्यूग में यही चीज है करम कर फाल के चैंता मत कर होप आपको वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा कमेंट करिएगा और कमेंट इकर कर रही भी बताइएगा अगला टॉपिक किस पर आए होप आपको वीडियो अच्छी लगी हो